ये akashvani है। अब आप चंद्रिका जोशी से समाचार सुनिए। लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का मतदान कल होगा। इस चरण में सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन लोकसभा सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। इनमें उत्तर प्रदेश और पंजाब की तेरह तेरह सीटें, पश्चिम बंगाल की नौ, बिहार की आठ, ओडिशा की छह, हिमाचल प्रदेश की चार, झारखंड की तीन और चंडीगढ़ की एक सीट है। मतदान सवेरे सात बजे शुरू होगा और शाम पांच बजे तक चलेगा। निर्बाध और पारदर्शी मतदान सुनिश्चित करने के लिए निर्वाचन आयोग ने व्यापक प्रबंध किए हैं। मतदान केंद्रों पर शेड, पेयजल, शौचालय, व्हीलचेयर और बिजली की उचित व्यवस्था की गई है। ओडिशा में बयालीस सीटों पर विधानसभा चुनाव के साथ ही हिमाचल प्रदेश में छह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव भी इसी चरण में कराए जा रहे हैं। आयकर विभाग ने वर्तमान लोकसभा चुनावों के दौरान रिकॉर्ड 1100 करोड़ रुपए और आभूषण जब्त किए हैं। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार ये 2019 के आम चुनावों में जब्त 390 करोड़ रुपए की तुलना में एक प्रतिशत ज्यादा हैं। जम्मू कश्मीर में प्रशासन ने आज क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी, कठुआ में तैनात मोटर वाहन निरीक्षक सहित छह अधिकारियों को निलंबित कर उन्हें तत्काल प्रभाव से जम्मू कश्मीर के जम्मू परिवहन आयुक्त कार्यालय को संबद्ध कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर में कल हुई एक बस दुर्घटना के बाद ये कदम उठाया गया है। बस के जम्मू जिले के अखनूर क्षेत्र में गहरी खाई में गिरने से राजस्थान और उत्तर प्रदेश के 22 तीर्थयात्रियों की मृत्यु हो गई थी। उत्तर और पूर्वी भारत भीषण गर्मी की चपेट में है। बिहार में भीषण गर्मी से पिछले 24 घंटे में उनतीस लोगों की मौत हुई है। सबसे अधिक 12 लोगों की मृत्यु औरंगाबाद जिले में हुई, जहां पारा 48 डिग्री सेल्सियस से ऊपर पहुंच गया है। राज्य सरकार ने भीषण गर्मी के कारण सभी स्कूलों, आंगनवाड़ी केंद्रों और कोचिंग संस्थानों को 8 जून तक के लिए बंद कर दिया है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के दौरान राज्य के दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य क्षेत्र में भीषण गर्मी की संभावना व्यक्त की है। ओडिशा में पूर्वी राज्य के अधिकांश हिस्सों में पारा बढ़ने के कारण सुंदरगढ़ जिले के में भीषण गर्मी से चौदह लोगों की मृत्यु हो गई है। रिपोर्ट के अनुसार राउरकेला सरकारी अस्पताल आरजीएच में कल दोपहर छह घंटे के भीतर दस लोगों की मृत्यु हो गई। इस बीच मौसम विभाग ने दक्षिण पश्चिम मानसून के समय से पहले केरल और उत्तर पूर्वी भारत में पहुंचने का अनुमान व्यक्त किया है। मौसम विभाग ने कहा है कि अगले छह दिन में अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और सिक्किम में मध्यम वर्षा और तेज हवाएं चलेंगी। साथ ही अगले तीन दिन तक बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में ऐसी ही स्थिति बनी रहेगी। उधर मणिपुर में बाढ़ का कहर जारी है। बाढ़ से इम्फाल शहर बुरी तरह प्रभावित हुआ है। बाढ़ के कारण अब तक तीन लोगों की मौत हो चुकी है और एक व्यक्ति लापता है। बाढ़ से एक लाख अट्ठासी हजार से अधिक लोग प्रभावित हुए हैं। केंद्रीय बल और सेना राहत और बचाव कार्य में जुटे हुए हैं तथा बाढ़ प्रभावित परिवारों को राहत शिविरों में ले जाया जा रहा है। प्रधानमंत्री और भारतीय_जनता_पार्टी के वरिष्ठ नेता नरेंद्र_मोदी के स्वामी विवेकानंद स्मारक पर 45 घंटे लंबे ध्यान का आज दूसरा दिन है। इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी कल कन्याकुमारी पहुंचे और भगवती अम्मा मंदिर में पूजा अर्चना की। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन के प्रशासन ने यूक्रेन को अमेरिका द्वारा दिए गए हथियार से रूस के अंदर के क्षेत्रों में हमला करने की अनुमति दे दी है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका ने यूक्रेन के पूर्वी खार्किव क्षेत्र से सटे रूस के इलाकों पर ही जवाबी कार्रवाई करने की अनुमति दी है। सिंगापुर बैडमिंटन ओपन 2024 में त्रिसा जॉली और गायत्री गोपीचंद की भारतीय महिला जोड़ी ने किंग सो योंग और कांग ही योंग की दक्षिण कोरियाई जोड़ी को क्वार्टर फाइनल में हराकर जगह बना ली है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।